नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए paryushan पर्व स्पेशल jain recipe लेके आई हूँ, जिसमें हमने प्याज लहसुन के बिना पूरा खाना बनाया है, यानी पूरी थाली बनाई है कढ़ी और चावल की, जिसमें हमने हरी मिर्च तक और हरे धनिए का भी इस्तेमाल नहीं किया है। रेसिपी पूरी देखिएगा, पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर जो है हमने एक कप बासमती राइस लिए हैं, जिसे दो तीन पानी से धोने के बाद में मैंने आधे घंटे के लिए भिगो के एक तरफ रख दिया है। तो यहाँ पर चावल हमारे जब तक भीग रहे हैं तब तक हम इसको उबालने के लिए गैस पर रख देते हैं एक पैन और इसके अंदर डाल देते हैं तीन से चार कप जितना पानी और नमक डाल देते हैं एक चम्मच जितना, ताकि पानी और नमक जो है आपस में मिल के अच्छे से घुल जाए और साथ में जो है पानी में एक अच्छा सा उबाल आ जाए। तो ढक्कन लगाकर जो है पानी के अंदर हमें एक अच्छा सा उबाल लाना है। जब पानी के अंदर अच्छा सा उबाल आ जाएगा तब जो है हम इसके अंदर चावल डाल देंगे जो हमने भिगो के रखे थे। तो यहाँ पर मैं हमेशा बासमती राइस का इस्तेमाल करती हूँ खिले खिले चावल बनाने के लिए, ताकि चावल हमारे लंबे भी बने और एकदम खिले खिले बन के तैयार हुए। जो चावल आप प्लेन राइस बनाने के लिए या फिर जो है वाइट राइस बनाने के लिए काम में लेते हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हमने जो है चावल डाल दिए हैं पानी के अंदर और जो है इसको पकने के लिए हम गैस पर एक तरफ रख देंगे। है चावल हमारे पकते हैं तब तक हम जो है कढ़ी बनाने की तैयारी कर देते हैं। तो यहाँ पर एक बर्तन लिया है, यानी एक पैन लिया है, इसके अंदर जो है पाँच से छः चम्मच जितना यानी एक कटोरी जितना मैंने इसके अंदर बेसन डाला है। अब जो है इसके अंदर पुदीने का पाउडर डाला है। ये सूखा पुदीने का पाउडर है जो कि jain recipes में चलता है। यहाँ पर हमने जो है ताज़े पुदीने का पाउडर नहीं डाला है। साथ में मैंने इसके अंदर नमक डाला है स्वाद के हिसाब से और यहाँ पर हल्दी का पाउडर डाला है। लाल मिर्च वगैरह इस वक्त हम नहीं डालेंगे। साथ में जो है आधा चम्मच जितना जीरा डाला है इसके अंदर, साबुत जीरा। अब जो है थोड़ा सा पानी डाल के पहले हम जो है बेसन की सारी गुठलियों को ख़त्म कर देंगे, क्योंकि अगर हमने इस वक्त इसके अंदर दही या छाछ डाल दिया तो फिर बेसन जो है हमारा अच्छे से इस गुठलियाँ इसकी ख़त्म नहीं होगी और फिर जो है कढ़ी बनते वक्त वो गुठलियाँ नज़र आएंगी। तो यहाँ पर जो है पहले हम सारी गुठलियों को ख़त्म कर देंगे थोड़ा सा पानी डाल के, चाहे तो आप दही डाल के भी ख़त्म कर सकते हैं। दो कप जितना दही लिया है, ये घर पे बना हुआ दही है और खट्टा दही है, तो दो कप दही का इस्तेमाल करना है। और दो कप दही के साथ में यहाँ पर मैं दो कप जितना बटर मिल्क यानी दही के अंदर ही पानी डाल के जो बटर मिल्क बनता है वो बटर मिल्क का इस्तेमाल करने वाली हूँ। अगर आपके पास बटर मिल्क नहीं है तो दो कप पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं आप। तो यहाँ पर जो है कढ़ी हमारी खट्टी और स्वादिष्ट बन के तैयार होगी। इसके लिए दो कप दही का इस्तेमाल किया है और दो कप पानी का इस्तेमाल किया है और सारे सामग्री को अच्छे से स्पैटुला की मदद से मैंने मिक्स कर दिया है। अभी जो है हम इसको एक तरफ रख देंगे क्योंकि हम पहले चावल देख लेते हैं। चावल हमारे अच्छे से लंबे से बन के तैयार हो गए हैं और खिले खिले बने हैं। तो गैस को मैंने कर दिया है बंद और चावल को जो है एकदम खिला खिला बनाने के लिए इसका पानी जो है हम अलग कर देंगे। तो छलनी के नीचे जो है मैंने रख दिया है एक बर्तन, यानी कोई भी बर्तन के अंदर जिसमें पानी निकालना है वो रख सकते हैं। और इसके बाद जो है सारे चावल हम छलनी के ऊपर ले लेंगे और चावल जो है सारा पानी निकल जाने के बाद एकदम खिले खिले बन के तैयार होंगे।
इस पानी को डिस्कार्ड मत कीजिएगा, ये पानी के अंदर नमक भी होता है तो इसमें थोड़ा सा घी और थोड़ा सा नींबू का रस मिला के बच्चों को दे सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट होता है ये मांड का पानी। और यहाँ पर जो है हमने गैस पर रख दिया है एक पैन, क्योंकि हम jeera rice बनाने वाले हैं तो एक बड़ा चम्मच मैंने घी डाल दिया है इसके अंदर। और साथ में जो है घी गर्म हो जाएगा जब हम इसके अंदर एक चम्मच जितना जीरा डाल देंगे। जब घी, जीरा घी के अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएगा और एकदम जो है फूलने लग जाएगा, यानी तड़कने लग जाएगा, जब हम इसके अंदर जो है चावल डाल देंगे जो हमने उबाल के रखे थे। इस वक्त हम इसके अंदर नमक वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चावल को उबालते वक्त हमने नमक डाल दिया था, तो जो है jeera rice के अंदर ऑलरेडी नमक का स्वाद होगा। तो यहाँ पर जो है स्पैटुला की मदद से चावल को हल्के हाथों से मिक्स करना है घी के साथ में और जीरे के साथ में। आप जो है चम्मच का इस्तेमाल मत कीजिएगा, नहीं तो चावल जो है आपके टूट सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे खिले खिले जो है jeera rice बन के तैयार हो गए हैं। अब जो है हम कढ़ी बनाने की तैयारी कर रहे हैं। तो हमने जो कढ़ी का मिश्रण बना के रखा था उसको हम रख देंगे गैस पर और एक उबाल आने तक पहले हमें इसको है तेज़ आंच पर पकाना है। जैसे ही एक उबाल आ जाएगा इसके अंदर तब हम आंच को धीरे कर देंगे और फिर धीमी आंच पर जो है हम इसको पकाने वाले हैं आगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक लकड़ी का स्पैटुला रखा था, वो क्यों रखा था वो मैं आगे आपको वीडियो में बताती हूँ। यहाँ पर हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे इसके अंदर और नमक डाल के जो है इसके अंदर अच्छे से उबाल आने के बाद में आँच को धीरे करके इसको पकाने वाले हैं। तो जैसे आप कढ़ी या फिर दूध वगैरह कुछ उबालते हैं तो आपको लगता है कि आपको हमेशा वहाँ पर खड़े नहीं हो सकते, कुछ काम भी और दूसरा होता है, तो उस वक्त आप क्या कर सकते हैं कि एक लकड़ी का स्पैटुला या फिर लकड़ी का जो चम्मच होता है ना, वो इसके ऊपर रख दीजिए और आँच को थोड़ा जो है मीडियम करके रख सकते हैं। तो ये इस तरीके से जो है दूध या फिर कढ़ी इस तरीके से बाहर नहीं आएगी। ये जो है एक बहुत ही अच्छी टिप है, तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं दूध वगैरह उबालते वक्त या फिर कढ़ी बनाते वक्त। अब जो है कढ़ी पे एक अच्छा सा तड़का देने के लिए यहाँ पर मैंने रख दिया है गैस पर एक छोटा सा नॉन स्टिक पैन और इसके अंदर एक चम्मच घी डाल देंगे, क्योंकि हम घी के अंदर ही तड़का देने वाले हैं। आप चाहे तो तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर जो है जीरा डाल देंगे इसके अंदर जब घी गर्म हो जाएगा हमारा, और साथ में हम इसके अंदर थोड़ी सी हींग भी डाल देंगे। तो हींग और जीरे से जो है इसका स्वाद बढ़ जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पर हरी मिर्च, लहसुन, अदरक कुछ भी इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। यहाँ पर मैंने जो है थोड़ा सा इसके अंदर राई डाल दी है एक चौथाई चम्मच जितनी, और इसके बाद जब राई अच्छे से तड़कने लग जाएगी ना, तब हम गैस को तुरंत बंद करके कश्मीरी लाल मिर्ची का पाउडर डाल देंगे। मिर्ची हमारी जलनी नहीं चाहिए। तो यहाँ पर इस तड़के को, गरम-गरम तड़के को जो है हम कढ़ी के अंदर डाल देंगे और फिर थोड़ा सा तड़का मैंने बचा दिया है गार्निशिंग के लिए, तो यहाँ पर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे तड़के को कढ़ी के साथ में और फिर इसको पकाएंगे कढ़ी के साथ में ही। तो यहाँ पर कढ़ी को पकाने के लिए आँच को मैंने मीडियम कर दिया था और मीडियम आंच पर ही हमें इसको पकाना है। यहाँ पर कढ़ी अच्छे से पक गई है, आप देख सकते हैं काफ़ी गाढ़ी भी हो गई है, कलर भी चेंज हो गया है और इसके ऊपर जो है थोड़ी मलाई भी आने लगेगी। तो ये हमारी कढ़ी पक के तैयार हो गई है। तो गैस को मैंने बंद कर दिया है और यहाँ पर जो है सर्विंग करने के लिए देख सकते हैं एक साइड में मैंने चावल डाले हैं और दूसरी साइड में जो है कढ़ी डाली है, उसके ऊपर इस तरीके से तड़का डाल दिया है।
तो ये kadhi chawal की रेसिपी आपको कैसी लगी बिना प्याज लहसुन के, यहाँ तक कि हमने हरी मिर्च और धनिया का भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो ये कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।